हाय गाइस, सबका स्वागत है TheNutriGurl चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और बाहर आपने टाइटल पढ़ ही लिया होगा। आज मैं अपने आईफोन से स्विच करने वाली हूँ एंड्रॉयड फोन में। एक्चुअल में देखा जाए, मुझसे बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि आप एक्चुअल में कौन सा फोन यूज करते हो। मतलब वैसे देखा जाए तो मैं सारे फोन्स को टेस्ट करती हूँ, लेकिन जो मेरा पर्सनल फोन है उसकी अगर मैं बात करूँ तो लास्ट तीन साल से मैं एप्पल यूजर हूँ, आईफोन्स को ही यूज करती आ रही हूँ। और अभी एक साल से अगर मैं बात करूँ तो मेरा जो प्राइमरी फोन है वो है iPhone 13 Pro Max। इसके लिए काफी सारे क्वेश्चंस आते थे कि आप कौन सा फोन यूज करते हो, तो ये है मेरा फोन जिसको मैं एक साल से यूज कर रही हूँ। और आज मैं एक्चुअल में स्विच करने वाली हूँ, इस फोन को बाय बाय करने वाली हूँ और अपनी सिम को थोड़ी देर में निकाल के अपने एक नए एंड्रॉयड फोन में मैं डाल दूंगी। आगे उसके बारे में भी बात करते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि एक साल जो मैंने इस फोन को यूज किया है तो इसमें मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट और सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इस डिवाइस के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, मतलब सबसे इंप्रेसिव पॉइंट के बारे में जो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, वो है इस डिवाइस का हमारा Battery बैकअप। मैंने इस डिवाइस को एक्चुअल में देखा जाए जैसे पूरा एक साल यूज किया है और पूरे एक साल में मैं कई बारी ट्रेवल भी मैंने काफी सारा किया था। और मैं जनरली जब भी ट्रेवल करती हूँ ना तो रिमोट एरियाज में, माउंटेन एरियाज में या जहाँ पे काफी ज्यादा स्नो होती है ना, स्नो वाले रिमोट एरियाज, वहां पे मैं ट्रेवल करती हूँ। और मेरे को इस डिवाइस ने एक्चुअल में Battery बैकअप जो है वो काफी बढ़िया वाला दिया। बहुत सारे लोगों को लगता है कि एम ए एच तो होते हैं जो हमारे इस डिवाइस के अंदर वो काफी कम होते हैं, Battery छोटी होती है, लेकिन ऑप्टिमाइजेशन काफी अच्छा होता है। मतलब मैंने जितने भी बार इस डिवाइस को ऐसे टाइमिंग में, ऐसे एरियाज में यूज किया है, मतलब ट्रेवल करते हुए अगर मैं देखूं तो मैं इस, इसी डिवाइस के अंदर अपना जीपीएस ऑन करती थी, उसके बाद मैं इसके अंदर म्यूजिक भी सुनती थी, उसके बाद चैटिंग और कॉलिंग तो चलती रहती है, लेकिन बीइंग अ क्रिएटर इसके अंदर बहुत सारा मैं शूट भी लेती थी। तो उस हिसाब से देखा जाए तो इस डिवाइस के अंदर मुझे एक दिन का Battery बैकअप तो आराम से मिल ही जाता था। और अगर मैं जनरली बात करूं, जैसे यहाँ पे एनसीआर रीजन में मैं रहती हूँ, यहाँ पे जब मैं डिवाइस को यूज करती हूँ तो उसमें इस डिवाइस के अंदर पूरा एक दिन यूज करने के बाद भी 35-40% Battery बची जाती थी। तो Battery बैकअप तो मुझे इस डिवाइस का काफी अच्छे वाला मिल गया है आराम से। एक्चुअल में पता है क्या होता है, पर्सनल एक्सपीरियंस में आपको बता रही हूँ, मैंने कई सारे फोन ना माइनस ट्वेंटी डिग्री के टेम्परेचर में भी टेस्ट किए हैं। मैं काफी टाइम वहां पे भी रही थी और उसमें क्या है ना, आप फ्लैगशिप्स की बात करो या किसी भी फोन की बात करो, उनमें क्या होता है, इतने कोल्ड एनवायरमेंट में, इतनी ठंड में Battery ना कम हो जाती है। लेकिन इस डिवाइस के अंदर मुझे वहां पे भी कोई दिक्कत नहीं आई, मतलब माइनस ट्वेंटी के अंदर भी Battery बैकअप मुझे यहाँ पे आराम से अच्छे वाला मिल गया था। हालांकि एक दिक्कत आती है, जैसे कि ये हमारा स्टील का डिवाइस है ना, तो क्या होता है इतनी ठंड के अंदर ये जो स्टील का डिवाइस है इसको तो पकड़ नहीं पाओगे, बिल्कुल ठंडा जम जाता है। ये एक दिक्कत तो मुझे जरूर आई थी, लेकिन इसके अलावा Battery बैकअप तो मुझे बहुत ही इंप्रेसिव लगता है इस डिवाइस का। इसके अलावा चार्जिंग तो स्लो है, डिवाइस में वायरलेस चार्जिंग भी है, लेकिन मैंने कभी यूज नहीं करी वायरलेस चार्जिंग, क्योंकि क्या फायदा यार, डिवाइस को लगाओ तो बैठे ही रह जाओगे, आप डिवाइस को यूज़ ही नहीं कर पाओगे, चार्जिंग बहुत ही स्लो है। इस पर तो एप्पल को काम करना चाहिए। इसके अलावा जो सेकंड सबसे इंप्रेसिव चीज़ मुझे लगती है इस डिवाइस की, वो है इस डिवाइस के हमारे कैमरास। मतलब इसके ऊपर आप प्रोफेशनली डिपेंड कर सकते हो। मैं आपको एग्जांपल दिखाती हूँ यहाँ पे कई सारे। एक्चुअली मैं पूरे एक साल में मैंने इसको कई जगह पे यूज़ किया है। अभी लास्ट जो विंटर्स आई थी वहाँ पे मैंने इसके अंदर एक ट्रिप पे गई थी और वहाँ पे मतलब बर्फ़ में, स्नोफॉल में और लाहौल स्पीति साइड में मैंने डिवाइस को जैसे यूज़ किया। आप यहाँ पे पिक्स देख सकते हो, आप यहाँ पे मतलब वीडियोस देख सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो पैनिंग वीडियो है लाहौल स्पीति का और कितनी प्यारी क्वालिटी आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। मतलब प्रोफेशनल लेवल की क्वालिटी आपको डिवाइस के कैमरा में मिल जाती है। वीडियोग्राफी के लिए तो बहुत ही मस्त है। पिक्स के अंदर भी आपको बहुत बढ़िया यहाँ पे पिक्स मिलेंगी, डे टाइम में, नाइट टाइम में आपको अच्छी क्वालिटी मिलेगी। वैसे एक स्लोमो वीडियो मैंने बनाया था अपना बर्फ में गिरते हुए भी, वो भी बहुत ही बढ़िया लगा था। मतलब एक्चुअल में कैमरा वाइज तो डिवाइस को अच्छे से आप इंजॉय कर लोगे। तो किसी भी कंडीशन की मैं बात करूँ, किसी भी लाइट कंडीशन में, डे टाइम में, नाइट में, स्नोफॉल में, शादी में, कहीं पे भी मुझे इस डिवाइस के कैमरा ने डिसअपॉइंट नहीं किया। मतलब अच्छा शॉट ही दिया है। आप प्रोफेशनली भी इस डिवाइस के ऊपर डिपेंड कर सकते हैं कैमरा वाइज अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे वीडियो क्वालिटी, पिक्स की क्वालिटी आपको बढ़िया वाली मिलती है। हालांकि सेल्फी कैमरा जो है ऐसा नहीं है टॉप लेवल का है, वो भी नहीं, वो टॉप लेवल का नहीं है, लेकिन पहले से काफी इंप्रूव किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट सेल्फीज मैंने जो क्लिक करी थी, बढ़िया लगी मुझे। मतलब ये पर्सनली मैं जो यूज करती हूँ, मैं Instagram पे पिक डालनी हो या कभी या वैसे, तो उसमें पिक्स हमको काफी ठीक ठीक मिल जाती है, लेकिन अभी भी थोड़ा सा और काम करने की जरूरत है सेल्फी कैमरा में भी। इसके अलावा एक और चीज है जो मतलब मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है अगर मैं किसी भी फोन को यूज कर रही हूँ, वो होती है आईपी रेटिंग। मतलब मेरा क्या है, मैं ट्रेवल जैसे करती हूँ काफी, तो उसमें क्या होता है डिवाइस पानी में, बारिश में या फिर स्नो में तो मेरा यूज होना ही होना है, और उसके अंदर डिवाइस को, इसको तो मैंने काफी अच्छे से यूज किया। स्नोफॉल हो रही है, मैं आराम से डिवाइस को यूज कर रही हूँ, मैं इतने मतलब टेंशन नहीं ले सकती हूँ। मेरे को अपना फोन जो होता है वो चाहिए होता है कि उसमें ये चीज हमें अच्छी मिले। यहाँ पे डिवाइस के अंदर जो आईपी रेटिंग हमें मिलती है वो काफी अच्छी वाली मिल जाती है। मतलब फुल साइड में अगर मैं यूज करूँ तो प्रॉब्लम की बात नहीं है, डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे इस चीज की क्वालिटी अच्छी मिल जाती है। और उसके साथ बिल्ड क्वालिटी भी डिवाइस की हमारी प्रीमियम है, मतलब हाथ में होल्ड करा हुआ सॉलिड और प्रीमियम लगता है। हालांकि हैवी है, मतलब मेरे को पर्सनली यूज करने में हैवी तो लगा था डिवाइस काफी ज्यादा, बट कोई बात नहीं, कोई एक आधी चीज तो नेगेटिव आ ही जाती है किसी भी फोन के अंदर, कोई भी फोन परफेक्ट तो नहीं होता। अब इसके अलावा डिवाइस की परफॉर्मेंस की बात करूं तो जैसे मैंने इस फोन को काफी एक साल यूज कर लिया है, मुझे कभी भी इस डिवाइस के अंदर ऐसा नहीं लगा कि कोई हैंगिंग प्रॉब्लम या लैगिंग प्रॉब्लम आई है। आराम से स्मूथ परफॉर्मेंस डिवाइस के अंदर मुझे यहाँ पे देखने को मिली। और RAM मैनेजमेंट मुझे एक्चुअल में जो है ना वो काफी सही वाली लगती है, सॉलिड भी मिल जाती है आपको यहाँ पे। उसके अलावा वैसे गेमिंग की बात करूँ तो मैंने डिवाइस के अंदर वैसे तो सारी गेम्स टेस्ट करी हुई हैं, लेकिन मैं इसके अंदर गेमिंग करती नहीं हूँ। वैसे गेमिंग परफॉर्मेंस आपको डिवाइस में काफ़ी अच्छी वाली मिल जाती है, मतलब हाईएस्ट सेटिंग्स पे ले जाके आप आराम से गेम खेल सकते हो, मतलब फ्लैगशिप परफॉर्मेंस है डिवाइस के अंदर, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं। अब एक्चुअल में क्या है, मुझे बहुत सारे फ़ोन टेस्ट करने होते हैं, तो रोज़ एक घंटा गेमिंग मैं बाकी फ़ोन्स में करती हूँ, इसके अंदर गेमिंग मैं करती नहीं हूँ। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ वैसे अगर डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे डिस्प्ले आपको नॉच वाला मिलता है। वैसे टॉप नॉच है लेकिन नॉच भी मिलती है। हालांकि प्रैक्टिकली यूज़ की अगर मैं बात करूँ तो ऐसा नहीं है कि मुझे ज़्यादा कोई डिस्टर्ब करती है नॉच, थोड़े दिनों में ना आदत पड़ जाती है। वैसे डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी है, ब्राइटनेस अच्छी है, कंटेंट देखने के लिए मज़ेदार लगता है। इसके साथ आपको जो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है ना, ये मैं आपको एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, मतलब इसके अंदर एक्चुअल में ज़्यादा स्मूथनेस फील होती है। बाकी डिवाइसेस को भी मैंने टेस्ट किया है, यूज़ किया है और मैं कंपेयर कर पाती हूँ। मतलब आपको भी कहना चाहूँगी, आप भी ये चीज़ अगर खुद कंपेयर करोगे ना तो आपको पता चलेगा कि इसका 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट हमारा काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको फील होता है। तो कार वाली गेम्स खेलने में ना और ही मज़ा आता है, स्क्रॉलिंग करने में ज़्यादा ही स्मूथ लगता है, तो मज़ा आता है एक्चुअल में यूज़ करने में डिवाइस को। लेकिन एक प्रॉब्लम है जो एक्चुअल में सिर्फ इसमें नहीं है, जितने भी फ्लैगशिप आते हैं ना सब में ही है। मतलब मैंने ये चीज़ सब में देख ली है, इसके अंदर भी देखने को मिली कि जैसे ना डिवाइस के अंदर हीटिंग होती है तो हीटिंग से बचाने के लिए ये डिवाइसेस की ब्राइटनेस को ड्रॉप कर देते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पे भी है, वन प्लस में भी है, आईकू में भी है, वीवो में भी है, जो फ्लैगशिप फोन्स आते हैं हमारे सैमसंग में भी है, सब में ही है, तो वो कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन ये आती है प्रॉब्लम। इसके अलावा ऑडियो आउटपुट जो है वो मुझे डिवाइस का बहुत ही मस्त लगता है, मतलब फायरिंग वाले स्पीकर हैं, लाउड क्लियर। एक्चुअल में मैं क्या करती हूँ, ऐसे रख देती हूँ डिवाइसेस को और आराम से ना, मतलब ब्लूटूथ ब्लूटूथ कनेक्ट कई बार नहीं भी कर पाती, तो उसमें क्या होता है कि आपको जो ऑडियो एक्सपीरियंस मिलता है वो भी यहाँ पे बढ़िया वाला मिल जाता है। साथ ही जो एक और पॉइंट है जो मतलब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, जिसकी वजह से लोग एप्पल का फ़ोन खरीदते हैं, वो होती है इनकी सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी। मतलब तीन साल से मैं यूज़ कर रही हूँ अपने प्राइमरी फ़ोन की तरह एप्पल को, और उसमें मुझे एक्चुअल में बढ़िया यहाँ पे क्वालिटी देखने को मिली है। मतलब अगर मैं अपडेट्स की बात करूं, सिक्योरिटी पैचेस की बात करूं, या फेस अनलॉक की बात करूं, या डाटा सिक्योरिटी की बात करूं, तो टॉप क्वालिटी की हमें यहाँ मिल जाती है। अब आप सबके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई इतनी बढ़िया चीज़ अगर है, इतना बढ़िया एक्सपीरियंस मेरा इस फ़ोन के साथ रहा है, एप्पल के फ़ोन्स के साथ रहा है, तो अब मैं एंड्रॉयड में क्यों स्विच कर रही हूँ? आ रहा होगा ना भाई, आपको भी लग ही रहा होगा ऐसा क्या हो गया। तो मैं आपको बताती हूँ एक्चुअल में क्या है। मैंने एक फ़ोन देखा और वो मुझे ना बहुत ही ज़्यादा पसंद आ गया, मतलब प्यार ही हो गया मुझे उस फ़ोन के साथ। तो अब ना मतलब बस मन कर रहा है कि यार नहीं उसी को यूज़ करना है, और अभी मैंने उसको यूज़ किया नहीं है हालांकि, लेकिन यहाँ पे मैंने तैयारी कर ली है कि इसकी सिम निकाल के मैं उसमें डालने वाली हूँ, उसको यूज़ करने वाली हूँ। और आप लोग मुझे बताओ, आप गेस करके बताओ, कौन गेस कर पाएगा, देखते हैं कि मेरे को वो कौन सा फ़ोन है, फ्लैगशिप फ़ोन है ये बता देती हूँ, महंगा फ़ोन है ये भी बता रही हूँ मैं आपको, और कौन सा फ़ोन है जिसको मैं यूज़ करने वाली हूँ। मतलब अब मैं एप्पल से स्विच करने वाली हूँ एंड्रॉयड में, और आपको क्या लगता है वो कौन सा फ़ोन है? देखते हैं कौन कमेंट कर पाएगा। और वैसे मैं आपको बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। सो, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी से आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो फटाफट से करो चैनल को सब्सक्राइब ऐसे ही आगे वीडियोस देखने के लिए।